स्किन को ग्लोइंग बनाने के लिए अक्सर गुलाब जल का इस्तेमाल किया जाता है। इसमें मौजूद मॉइस्चराइजिंग गुण स्किन को हाइड्रेट रखने में मदद करते हैं, लेकिन कुछ ऐसी भी हैं जिन्हें गुलाब जल में मिलाकर नहीं लगाना चाहिए, वरना स्किन नुकसान पहुँच सकता है। आइए जानते हैं वे चीजें कौन सी हैं। एसेंशियल ऑयल, गुलाब जल में कभी भी एसेंशियल ऑयल में मिलाकर नहीं लगाना चाहिए, इसकी स्मेल से आपको एलर्जी या अस्थमा की दिक्कत हो सकती है। विच हेजल, स्किन पर विच हेजल में गुलाब जल नहीं मिलाना चाहिए, इससे आपकी स्किन ज्यादा ड्राई या इरिटेट हो सकती है। Baking soda, baking soda natural antiseptic है, इसमें एंटी बैक्टीरियल गुण होते हैं। इसे गुलाब जल में मिलाकर लगाने से सेंसिटिव स्किन ड्राई हो सकती है। विनेगर, चेहरे पर विनेगर के साथ गुलाब जल मिक्स करके नहीं लगाना चाहिए, इन दोनों को एक साथ लगाने से स्किन का पीएच लेवल बिगड़ सकता है और स्किन खराब हो सकती है। स्किन प्रॉब्लम्स, अगर आप विनेगर और गुलाब जल को अलग-अलग चेहरे पर लगाएंगे तो इससे आपको पिंपल्स और दाग धब्बों से राहत मिलेगी। नींबू का रस, नींबू के रस में मौजूद गुण दाग धब्बे मिटाने में मदद करते हैं, लेकिन इसे गुलाब जल में मिलाकर लगाने से स्किन को नुकसान पहुंच सकता है। स्किन डैमेज, चेहरे पर नींबू का रस और गुलाब जल एक साथ मिलाकर लगाने से स्किन सेल्स डैमेज हो सकती है, इससे स्किन का पीएच लेवल बिगड़ सकता है।